हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. ये वीडियो हमारा रहने वाला है वेटनरी की Expected Cutoff क्या रहने वाली है अब की बार 2020 में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं AIPVT क्या होता है, all India pre veterinary test, जो कि इस साल से पहले लिया जाता था हर बार, और इसी के थ्रू जो है आपको AIPVT में सीट जो है अलॉटमेंट होती थी। लेकिन अब की बार जो है रूल के अंदर बदलाव है, NEET 2020 के थ्रू ही आपको जो है AIPVT में एडमिशन मिलने वाला है, सीट अलॉट होने वाली है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि MBBS के अंदर तो आपके 550 प्लस या 600 के आसपास नंबर होने चाहिए, तभी जाकर के आपको MBBS सीट मिलती है। लेकिन अगर आपके कम नंबर है तो ये वीडियो आपके लिए क्यों ज़रूरी है वो आपको ये वीडियो देखने के बाद खुद ब खुद पता चल जाएगा। 350 से 500 के बीच में भी अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपको जो है AIPVT के अंदर सीट मिल जाती है। काफ़ी स्टूडेंट सोचते हैं कि AIPVT में हमारा इंटरेस्ट नहीं है, हम नहीं जाएंगे इस लाइन में, लेकिन AIPVT के जितने स्कोप है ना वो आप सोच भी नहीं सकते। इनके स्कोप के ऊपर मैं अलग से आपकी वीडियो बनाऊंगा। और गर्ल्स मैन क्या सोचते हैं कि AIPVT हमारे काम की चीज़ तो है ही नहीं, लेकिन आप कुछ यूनिक चीज़ें करें, AIPVT में आइए, बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छे स्कोप हैं, तो आपके लिए बहुत जल्दी आपको यहाँ पर जो है सक्सेस मिल सकती है। सबसे स्टीक कट ऑफ के साथ ये वीडियो हमारा रहने वाला है। उससे पहले दोस्तों आप सभी से हर बार की तरह मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद बेल बटन को जरूर दबा दें ताकि हम आने वाले समय में जैसे ही कोई नई वीडियो डालेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उस वीडियो को देख पाएंगे। तो चलिए अब ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं AIPVT 2020 की जो कट ऑफ है वो फर्स्ट राउंड के अंदर क्या जाने वाली है। तो यूआर कैटेगरी के अंदर 500 से 520 के बीच में अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो आपको अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ओबीसी के अंदर 480 से 500 के इन बिटवीन, एससी कैटेगरी में 400 से 420 और 390 से 400 एसटी कैटेगरी में। प्राइवेट कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी कम रहती है, लेकिन अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं तो ये कट ऑफ जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये फर्स्ट राउंड की है। सेकंड राउंड की बात करूँ तो 450 से 470 यूआर कैटेगरी, ओबीसी के लिए 420 से 440, शेड्यूल कास्ट के लिए 370 से 390 और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 360 से 380 नंबर होने जरूरी है। और थर्ड जो अंतिम राउंड होता है, मॉपअप राउंड भी बोल देते हैं जिसको, 400 से 420 अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी के लिए 390 से 410, 340 से 360 एससी कैटेगरी और तीन सौ तीस, 330 से 350 के इन बिटवीन जो है आपकी एसटी कैटेगरी कट ऑफ रहती है। इससे जो है दस दस बीस बीस नंबर लास्ट ईयर कम गई थी, अब की बार हो सकता है कि यही कट ऑफ रही या फिर प्लस फाइव प्लस माइनस हो सकता है दोस्तों। इस बात के लिए बिल्कुल भी ना सोचे कि एग्जैक्ट यही रहने वाला है, ये Expected Cutoff है। और अगर आपने जो है इतने नंबर आपके बन रहे हैं तो आप ज़रूर इनकी काउंसलिंग में जो है हिस्सा जरूर दें। बाकी मैं आपको बता देता हूं कि इनकी जो है काउंसलिंग कब होगी। तो रिजल्ट जो है आप सभी जानते हैं अभी तक आया नहीं है NEET 2020 का। पहले रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो है MBBS की काउंसलिंग शुरू होगी और उसके बाद जो है आपको AIPVT की साइट पर रेगुलर विजिट करते रहना है। वहाँ पर जो है डेट्स मेंशन कर दी जाएगी कि इस डेट से जो है आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया स्टार्ट हो रही है। काउंसलिंग प्रक्रिया में ज़्यादा चेंज है नहीं, जैसा कि आपका ए आई पी वी जो MBBS का है उसी प्रकार यहाँ पर जो है आपका AIPVT का रहने वाला है। सेम प्रोसीजर है, कोई ज़्यादा बदलाव नहीं है। बाकी हम अलग से एक वीडियो बना के दे देंगे, लेकिन अभी टाइम बहुत बचा है उसके लिए। लेकिन आपको मैं एक बताना चाह रहा था कि आप ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, कोई स्कोप नहीं है। आपके पास बहुत से स्कोप हैं। अगर आपके कम नंबर भी आए हैं तो आपको जो है टाइम टू टाइम मैं अपडेट करता रहूँगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.